TikTok YouTube, TikTok YouTube, जहां भी देखो बस यही चालू है। व्हाट्सअप गाइज, मेरा नाम है Ishan and welcome back to the channel. तो गाइज माजरा तो कुछ यही है कि टिकटॉक की तरफ से जो है ना सबसे पहले ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट हुई। वहाँ पर टिकटॉकर्स ने जो है ना यूट्यूब के कंटेंट क्रिएटर्स को और यूट्यूब को क्रिटिसाइज़ किया, तो यूट्यूब की तरफ से भी रिप्लाई गया, जहाँ पर carryminati ने अपनी एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो बना के डाली और उसने सब कुछ बताया अपनी वीडियो में कि किस किस तरीके का कंटेंट टिकटॉक के ऊपर क्रिएट होता है। अब वो वीडियो जो बना के डाली थी दोस्तों इतनी ज़बरदस्त चली, 70 मिलियन व्यूज़ उस वीडियो ने क्रॉस किए और बैक टू बैक सारे रिकॉर्ड्स जो है ना वो वीडियो क्रॉस करती जा रही थी। और इवन carryminati के चैनल के ऊपर एक दिन में 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स हुए। इमेजिन गाइज, एक दिन में सिर्फ 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स। यहाँ पर 3 साल से साला 10,000 सब्सक्राइबर्स ही है। इस बाद में फिर हमें पता लगता है कि उस वीडियो को YouTube ने डिलीट कर दिया गया है। अब दोस्तों ये बात तो देखिए हकीकत है कि अगर YouTube के ऊपर कोई भी ऐसी चीज़ आती है या कोई भी ऐसी वीडियो आती है जो कम्युनिटी गाइडलाइंस को वॉयलेट करती है तो YouTube उस वीडियो को उड़ा देता है। फिर तो भले ही वो youtuber कितना भी बड़ा हो या कितने ही रिकॉर्ड्स वो वीडियो ब्रेक कर रही हो, वो बात अलग है कि और भी दूसरे ऐसी वीडियोज़ है यूट्यूब के ऊपर जो कम्युनिटी गाइडलाइंस को ब्रेक करती है, लेकिन यूट्यूब ने जो है ना उस वीडियो को नहीं उड़ाया है। वो एक दूसरा टॉपिक है, उस पर बाद में डिस्कस कर लेंगे फिर कभी। अब गाइस दोस्तों यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है कि टिकटॉकर्स ने इस वीडियो को मास रिपोर्ट किया था यूट्यूब को, जिसकी वजह से यूट्यूब ने इस वीडियो को डिलीट कर दिया। ये भी एक रीजन हो सकता है। तो गाइस यहाँ पर आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ कि टिकटॉक जो है वो एक चाइनीज बेस्ड कंपनी है और चाइना की जो गवर्नमेंट है वो अपने अगेंस्ट कोई भी क्रिटिसिज्म नहीं लेती है। जनरली तो कोई भी गवर्नमेंट अपने अगेंस्ट कोई क्रिटिसिज्म बर्दाश्त नहीं करती। गाइज ये पहली बार नहीं है कि टिकटॉक के अगेंस्ट कुछ आया है। इससे पहले भी दोस्तों मैंने वीडियो डाली थी और उसमें मैंने आपको बताया था कि जो रेडिट का को फाउंडर है या ओनर है, उससे जब एक मीटिंग में डायरेक्टली पूछा गया कि why don't you use TikTok, तो उसने क्लियर बोल दिया था कि मैं अपने पॉकेट में कोई स्पाईवेयर ऐप लेके घूमना नहीं चाहता हूँ। मतलब ओपन फॉरम में उसने बोला था कि मैं अपने पॉकेट में कोई स्पाईवेयर ऐप लेके घूमना नहीं चाहता हूँ। तो आप समझ सकते हो कि ऑब्वियसली डेटा के हिसाब से भी और प्रिवेसी के हिसाब से भी कि टिकटॉक एप्लीकेशन कितनी खतरनाक है और चाइनीज़ एप्लीकेशन मतलब खतरा। लेकिन दोस्तों ऐसा भी पता लगा है कि चाइनीज़ गवर्नमेंट ने प्रेशराइज किया है इस वीडियो को निकालने के लिए, क्योंकि जो भी वीडियो जितनी भी ज़्यादा फेमस होती है या जो भी चीज़ जितनी ज़्यादा फेमस होती है उसके पॉजिटिव अप्रोच भी होते हैं और साथ में उसके नेगेटिव अप्रोच भी होते हैं। और इस वीडियो में दोस्तों डायरेक्टली जो है ना वो एक प्रोडक्ट को नीचा दिखाया जा रहा था और चाइना की गवर्नमेंट ये बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करती उसके अगेंस्ट कोई क्रिटिसिज्म या उसके कोई भी प्रोडक्ट के अगेंस्ट कोई क्रिटिसिज्म। और ये चीज़ दोस्तों कुछ यूट्यूबर्स जानते हैं कि वो अगर कोई भी चाइनीज़ फ़ोन को ज़रा सा भी क्रिटिसाइज करना शुरू करते हैं तो उनके पास में फिर प्रोडक्ट ही आना बंद हो जाता है।
तो गाइस ऐसा भी हो सकता है कि चाइनीज़ गवर्नमेंट ने जो है ना इसको रिपोर्ट किया और सामने से, क्योंकि वीडियो जो है ना वो बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड तोड़ते हुए जा रही थी कंटिन्यू। तो गाइस ये दो रीजंस है, लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों जो ये गवर्नमेंट वाला रीज़न है कि गवर्नमेंट ने रिपोर्ट किया होगा वीडियो को, क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ है, इससे पहले भी चाइनीज़ गवर्नमेंट ने कोई भी क्रिटिसिज्म अपने अगेंस्ट नहीं लिया है, तो मे बी ये रीज़न भी एक हो सकता है और इसके ऊपर ज़्यादा चांसेस है। तो गाइस ये तो हो गई बात कॉन्ट्रोवर्सीज की, जो कॉन्ट्रोवर्सीज चल रही है। अब मैं आपसे बात करूंगा कि कौन सा प्लेटफॉर्म बेटर है, मतलब आपके लिए अगर आप न्यूबी हो, अगर आप न्यू कमर हो, आप सोच रहे हो कि यार टिकटॉक पे जाऊं कि यूट्यूब पे जाऊं, तो कौन सा प्लेटफॉर्म बेटर है उसके बारे में दोस्तों मैं आपसे बात करूं। और यहाँ पर कुछ पॉइंट्स है जो मैं आपके सामने रखूंगा, उसके बाद में आप खुद डिसाइड कर सकते हो कि which one is better for you. सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता देता हूं कि यूट्यूब और टिकटॉक का कोई कंपैरिजन ही नहीं है। जी हाँ दोस्तों, ये बात बिल्कुल सही है। अगर आप इनको आपस में कंपेयर करने की कोशिश करोगे तो ये समझ लीजिए कि कंपैरिजन है ही नहीं, क्योंकि टिकटॉक एक अलग प्लेटफॉर्म है और यूट्यूब एक अलग तरीके का प्लेटफॉर्म है। हालांकि दोनों ही जो है वो वीडियो शेयरिंग वेबसाइट है, लेकिन दोनों पे कंटेंट बिल्कुल अलग है। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि कौन सा कंटेंट आपको ज़्यादा पसंद है। तो अगर आपको ऐसा कंटेंट पसंद है जहां पर आपको दिखाए जाएंगे खड़े खड़े बाल सर के दो कलर वाले, ऐसा लग रहा है कि अभी के अभी जो है ना वो इलेक्ट्रिक वायर्स को पकड़ के आया हो, और कैप भी पहना तो पहले बाल दिखने चाहिए, बाद में कैप दिखनी चाहिए। या तो ऐसा कंटेंट जहां पर ज़्यादातर ये बताया जाए कि भाई ब्रेकअप हो जाए तो कैसे इंसान को उदास रहने का, कैसे इंसान को बैठे रहने का, नाचने का कैसे इंसान को हर एक नए तरीके से, और सबसे बड़ी और अहम चीज़ अननेचुरल चीज़ कैसे करने का। मतलब आप तो समझदार हो यार, समझ गए होगे मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। तो अगर आपको इसमें का कोई भी कंटेंट पसंद है तो आप टिकटॉक की तरफ जा सकते हो। लेकिन दोस्तों अगर आपको ऐसा कंटेंट चाहिए जहां पर आपको कुछ सीखने के लिए मिले, कुछ नया सीखने के लिए मिले, कुछ अपना होना चाहिए, ओरिजिनल होना चाहिए, ना कि किसी का कॉपी, ना कि किसी के पीछे कुछ लिपसिंग हो रही है, खाली वीडियो कुछ और चल रहा है, साउंड कुछ और चल रहा है, 15-15 सेकंड की नहीं बल्कि आपको एक एटलीस्ट 5-6 मिनट की, 10 मिनट की वीडियो चाहिए। एज अ कंटेंट क्रिएटर भी आपको बहुत सी चीज़ें सीखने के लिए मिले, क्योंकि ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको पूरी आज़ादी जो होती है, आपको फ्रीडम होता है कि स्टार्टिंग टिल एंड सब आपको करना है। मतलब शूटिंग भी आपको करनी है जो आप वीडियो शूट करते हैं, उसके बाद में उसकी एडिटिंग भी आपको करनी है प्रॉपर तरीके से जो एडिटिंग होती है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों अगर आपको सीखनी है तो आप यूट्यूब पे आ सकते हो। मिसाल के तौर पर दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि 15 सेकंड में आप क्या चीज़ सीखोगे। 15 सेकंड में सिर्फ आप वही चीज़ देखोगे जो अननेचुरल चीज़ है। 15 सेकंड में आप वही चीज़ देखोगे कि भाई किस तरीके से ब्रेकअप हो रहा है, मतलब कुछ भी ऐसी चीज़ है जिसका कुछ मतलब ही नहीं है, जहाँ कुछ सीखने के लिए नहीं मिलता है, जो कोई एक तरीके से ढंग का कंटेंट ही नहीं है। उसके बाद में अगर उसके कंपैरिजन में आप देखोगे कि ऐसी वीडियो जिसमें एक बंदा जो है ना वो 4 से 5 मिनट 10 मिनट ले रहा है और आपको एक प्रॉपर चीज़ सिखा रहा है, मतलब एज अ व्यूअर मैं आपको बता रहा हूँ, और एज अ कंटेंट क्रिएटर भी अगर आप देखने की कोशिश करोगे आपको बहुत सी चीज़ें सीखने के लिए मिल रही है, क्योंकि यहाँ पर आपको अच्छी तरीके से पूरा फ्रीडम मिल रहा है। आप खुद वीडियो शूट कर रहे हो, आप उसको एडिट कर रहे हो, आपको काफ़ी सारी चीज़ें समझ में आती है। इनफैक्ट दोस्तों अगर मैं अपने बारे में आपको बताऊँगा, जब मैंने चैनल स्टार्ट किया था तो मुझे वही वीडियो क्लिप को ट्रिम करना भी नहीं आता था। लेकिन यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि मैं प्रॉपरली आपके सामने बैठ के एक वीडियो निकाल रहा हूँ। यहाँ पर ऐप जो है ना वो खुद आपको सब कुछ करके नहीं दे रहा कि भाई हमने सब कुछ कर दिया, तुम खाली बस एक्टिंग करके अपलोड करने का काम करो। अब इतनी चीज़ें दोस्तों आपको बतानी है तो यहाँ पर आपको सिर्फ 15 सेकंड में जो है ना इतनी चीज़ें मैं नहीं बता सकता हूँ। 6, 7 या 8 मिनट की जो है ना ये वीडियो हो गई है। तो दोस्तों आप खुद डिसाइड कीजिए कि आप कौन से प्लेटफॉर्म पे जाना चाहते हो। मैंने तो दोनों तरफ से जो है ना आपको अपने व्यूज़ बता दिए। गाइस मैं सिर्फ एक ही चीज़ को कुछ गलत नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि ये जो इर्रेलेवेंट कंटेंट है ये सिर्फ आपको टिकटॉक पे ही देखने के लिए मिलेंगे या आपको यूट्यूब पे भी देखने के लिए मिलेंगे, लेकिन रेशियो बहुत कम है। गाइस वैसे कंटेंट की अगर बात आ गई तो मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा जो है ना वो टेक्निकल और गेमिंग से रिलेटेड कंटेंट है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया है, हमारा व्यू पसंद आया है तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और गाइज आप कमेंट्स में बता सकते हैं कि आपके हिसाब से कौन सा बेटर प्लेटफॉर्म है। ऑब्वियसली सबके अलग अलग ओपिनियन रहता है, मेरा अलग ओपिनियन है, किसी और का अलग ओपिनियन है। तो मैंने तो अपने तरीके से समझाने की कोशिश करी है, बस कमेंट की गाइडलाइंस को जो है ना दोस्तों वो वॉलेट मत करना, गाली वाली मत लिखना प्लीज़। और येस, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को प्रेस कर देना, शेयरिंग पे शेयरिंग करते रहना। तो चलिए दोस्तों फिर इंशाल्लाह मैं मिलूंगा आपसे अपने अगले वीडियो में। जय हिंद।